आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं pregnancy में हंसने से माँ और बच्चे दोनों को फ़ायदे मिलते हैं। तो कैसे फ़ायदे मिलते हैं इसको जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो पसंद नहीं आएगी तो वीडियो को डिसलाइक ज़रूर करें, अगर पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। स्वास्थ्य के लिए हंसना बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए तो यह दो गुना लाभकारी है। यहाँ हम आपको बताने जा रहे हैं कि pregnancy में हंसने से माँ और बच्चे को कैसे लाभ मिलता है। गर्भवती महिला को खुश रहने और खूब हंसने के लिए कहा जाता है। आपको बता दें कि pregnancy में खुश रहने से माँ और बच्चा दोनों स्वस्थ रहते हैं और शिशु के विकास से भी इसमें मदद मिलती है। अगर आप भी प्रेग्नेंट हैं तो ज़रा दिल खोलकर हंसने की कोशिश करें। हंसना किसी दवा से कम नहीं है, इससे मूड अच्छा रहता है। pregnancy में हंसने से स्ट्रेस लेवल भी कम होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं को तनाव लेने पर असर पड़ता है और गर्भस्थ शिशु पर इसका काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। इसलिए इस दौरान महिलाओं को खुश रहने और खूब हंसने के लिए कहा जाता है ताकि माँ और बच्चा दोनों स्वस्थ रहें। हंसने से न केवल आपको खुशी मिलती है बल्कि इससे स्वस्थ शिशु के विकास में भी मदद मिलती है। pregnancy में हंसने के कई फायदे होते हैं जिसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। प्रेगनेंसी हार्मोन के कारण प्रेग्नेंट महिला को अचानक दुख और डिप्रेशन महसूस हो सकता है। pregnancy में दवाओं का सेवन कम से कम करना चाहिए। इसकी बजाय आप कॉमेडी या मजाकिया शो देखकर या चुटकुले सुनकर हंस सकती हैं। इससे मूड भी ठीक रहता है और धीरे-धीरे डिप्रेशन के लक्षण भी कम होने लगते हैं। अब बात कर लेते हैं इससे शिशु के विकास में कैसे मदद मिलती है। जब भी आप अल्ट्रासाउंड के लिए जाती हैं तो ज़रा हंसकर देखें कि आपका शिशु कैसी प्रतिक्रिया देता है। जब आप pregnancy में खुश और उत्साह के लिए परिपूर्ण रहती हैं तो आपका बच्चा एक्टिव रहता है और उसका विकास भी बेहतर होता है। ऐसे कई कारक हैं जो प्रीमेच्योर डिलीवरी का कारण बनते हैं और जब माँ की इम्यूनिटी कमज़ोर हो तो इसका खतरा और बढ़ जाता है। इम्यूनिटी कमज़ोर होने पर वायरस, बैक्टीरिया आदि आसानी से प्रभावित करते हैं और इसका बुरा असर माँ एवं बच्चे दोनों पर पड़ता है। इन्फेक्शन से माँ से ज़्यादा शिशु को नुकसान पहुँचने का खतरा रहता है। इसकी वजह से बच्चे का नौ महीने से पहले जन्म या कोई जन्म विकार होने की खतरा रहता है। अगर आप इंटेलिजेंट बच्चा चाहती हैं तो pregnancy में वो सब काम करें जिससे शिशु के मस्तिष्क के विकास में मदद मिलती है। डाइट के अलावा माँ को खुश रहना भी शिशु के विकास के लिए ज़रूरी है। इससे गर्भस्थ शिशु के मूवमेंट पर अच्छा असर पड़ता है और साथ ही दिमाग की कोशिकाएँ भी विकसित होती है। गर्भावस्था में मॉर्निंग सिकनेस, कमर दर्द, ऐंठन, पैरों में सूजन और गर्भावस्था में सिर दर्द होना आम बात है। हंसने से आपका दर्द कम होता है और शरीर में कुछ ऐसे केमिकल रिलीज होते हैं जो नेचुरल पेन किलर यानी कि दर्द निवारक का काम करते हैं। अगर आप pregnancy में हंसते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहता है और माँ की इम्यूनिटी भी बढ़ती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर वीडियो पसंद नहीं आई हो तो वीडियो को डिसलाइक जरूर कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही अच्छी टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।